तन्वीर सिंग दिपिका पादुकोन और शाहिट कबूर स्टार फिल्म पदमावद 25 जनवरी यानि की आज रिलीज हो गई है और फिल्म की रिलीज से पहले ही शो के हाउसफुल जाने की रिपोर्ट्स आ रही हैं बता दे कि जब फिल्म बननी शिरू हुई थी तब ही से पदमावद विवादों से घिर गई थी पहले फिल्म का नाम पदमावदी से पदमावद रखा गया जिसके बाद भी करनी से ना लगातार कोशिशे करती रही कि फिल्म को देश भर में बैन कर दिया जाए लेकिन इसके बावजूद सिप्रीम कोट ने फिल्म के पक्ष में फैसा सुनाया जिसके बाद आज आकिरकार पदमावद रिलीज होने जा रही है पदमावद की महंगी टिकेट सोने के बावजूद भी लोगों ने फिल्म को देखने के लिए एडवांस बुकिंग भी कराई अब इन विवादों के बाद लोग जानना चाते हैं कि आखिर फिल्म में ऐसा क्या था और यही देखने के लिए ओडियंस इस फिल्म के लिए काफी जादा एक्साइटेड है और इस फिल्म की पबलाइटी को देखते हुई अंदाजा लगाया जा रहा है कि फिल्म बॉक्स ओफिस में काफी अच्छी कमाई कर सकती है माना जा रहा है कि अपनी पहली ओपनिंग में ही संजे लीला भनसाली की ये फिल्म 50 करोड तक कमा सकती है जी हाँ पदमावत कड़े विरोध के बाद भी बॉक्स ओफिस पर धमाल मचाने वाली है फाइनल कड एंडेटेंडमेंट डेस्क